नमस्कार, मैं प्रिया। आज 8 अगस्त। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna Metro में data entry operator समेत 22 पदों पर होगी बहाली। बिहार में शुरू हुआ भूमि सर्वेक्षण का दूसरा चरण। Neeraj Chopra ने जैवलिन थ्रो में खत्म किया 100 साल का सुख, अब नहीं खोल सकेंगे फर्जी कंपनी। बिहार में पहले और दूसरे डोज के वैक्सीन के लिए अलग अलग बनेगा सेंटर। अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Neeraj Chopra ने खत्म किया जैवलिन थ्रो में 100 साल का सूखा। बीते दिन जापान की राजधानी टोक्यो में खेले जा रहे ओलंपिक के 15वें दिन Neeraj Chopra ने भारत को पहला गोल्ड मेडल दिलाया है। नीरज का दूसरा थ्रो 87.58 मीटर का था और उनका यह प्रयास उन्हें गोल्ड मेडल दिलाने के लिए काफी रहा। नीरज इसी के साथ ओलंपिक खेलों में जैवलिन थ्रो मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। यह भारतीय ओलंपिक इतिहास में 100 वर्षों में ट्रैक एंड फील्ड में भारत के लिए पहला मेडल है। वहीं नीतीश कुमार ने भी इस दौरान टोक्यो ओलंपिक 2020 के जैवलिन थ्रो प्रतियोगिता में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने पर Neeraj Chopra जी को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। उनके इस जीत पर पूरा देश गौरवान्वित है। मैं उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। Patna Metro में data entry operator समेत 22 पदों पर होगी बहाली। Patna Metro में नौकरी के लिए इंतजार खत्म होने वाला है। Patna metro rail corporation limited अब नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी में जुट गया है। 22 पदों के लिए जल्द ही बहाली प्रक्रिया शुरू होने वाली है, जिसके तहत ड्राफ्टमैन में 1, IT executive में 2, स्टेनोग्राफर में 5, data entry operator में 5, सपोर्टिंग स्टाफ में 10 पद शामिल है। यह बहाली एजेंसी के माध्यम से होगी। इसके लिए एजेंसी हायर करने की प्रक्रिया तेज हो गई है। इसको लेकर निविदा जारी कर दी गई है। बता दें कि मेट्रो के कॉरिडोर 2 को प्राथमिक कॉरिडोर रखा गया है। दिल्ली मेट्रो की तरफ से इस रूट पर स्टेशन बनाने के लिए निविदा फाइनल हो चुकी है। पंचायत चुनाव में एक बूथ पर इतने ही लोग डाल सकेंगे वोट। पंचायत चुनाव की तैयारियां बिहार में शुरू हो गई है। इसी बीच अब राज्य निर्वाचन आयोग ने मतदान को लेकर एक और बड़ी अपडेट जारी की है। राज्य निर्वाचन आयोग ने एक बूथ पर एक बार वोट देने आए मतदाताओं की संख्या को तय कर दिया है, जिसके तहत ही आयोग ने इस बार के पंचायत चुनाव में प्रत्येक बूथ पर 850 मतदाताओं के मतदान करने की इजाजत दी है। राज्य निर्वाचन आयोग की माने तो जिलों में बूथ की संख्या बढ़ने के बाद इस बारे में कोई भी निर्णय लिया जाएगा। इसके अलावा आयोग के निर्देश पर इस बार पंचायत चुनाव में 4 ईवीएम प्रत्येक बूथ के लिए निर्धारित की गई है। ईवीएम से इस बार जिला परिषद, पंचायत समिति मुखिया और वार्ड सदस्य का चुनाव होना है, जबकि सरपंच और पंच का चुनाव बैलेट पेपर से होना है। बिहार में 116 साल बाद होगा मंदिरों के सर्वे का काम। बिहार में लगभग 116 सालों के बाद मंदिरों के सर्वे का काम शुरू होने वाला है, जिसकी जानकारी बिहार के विधि मंत्री ने अपना बयान जारी करके दी है। और उन्होंने कहा कि मठ मंदिरों की जमीन के साथ ही दान की गई जमीन जिन पर अब तक मालिकाना हक नहीं हुआ है, उनका सर्वे करवाने का काम किया जाएगा। इस बाबत सरकार की तरफ से 20 जिलों में भूमि सर्वे का काम टीम बनाकर शुरू कर दिया गया है।
Patna में जिला प्रशासन के साथ विधि मंत्री ने बीते दिन इस बाबत बैठक की, जिसमें धार्मिक न्यास बोर्ड के कई प्रतिनिधि शामिल हुए थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि मठ मंदिरों की जमीन को अतिक्रमण मुक्त कराया जाएगा और अवैध कब्जा करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। जन्म मृत्यु विवरण को अब जारी किया जाएगा ऑनलाइन। बिहार जन्म मरण विवरण को पोर्टल पर अपलोड करने वाला देश का पहला राज्य बनने वाला है। यानी कि बिहार में अब कितनी आबादी का जन्म हुआ है और कितनी आबादी की जान गई है, इसका डेटा सार्वजनिक होने वाला है। इसको लेकर IT विभाग जल्द ही पोर्टल तैयार करने जा रहा है। वार्ड पार्षदों के माध्यम से आंकड़ों को अपलोड किया जाएगा। जल्द ही यह ब्यौरा अपलोड होने लगेगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि जन्म मृत्यु का विवरण अपलोड करने की तैयारी नगर विकास विभाग और पंचायती राज विभाग के माध्यम से की जा रही है। आधिकारिक सूत्रों की माने तो कोरोना काल में जान गंवाने वालों के आंकड़ों में हुई परेशानी के कारण यह निर्णय लिया गया है। फलेरिया उन्मूलन के लिए बिहार सरकार ने शुरू की तैयारी। कोरोना और डेंगू की मार के बीच बिहार में फलेरिया उन्मूलन के लिए अभियान शुरू कर दिया गया है, जिसके तहत 22 जिलों में MDM यानी कि मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान चलाया जाएगा, जिसमें अररिया, बांका, बेगूसराय, भागलपुर, बक्सर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, jehanabad, jamui, kaimur, katihar, khagaria, madhepura, munger, muzaffarpur, Patna, saharsa, saran, sitamarhi, siwan, supaul जिले को शामिल किया गया है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार यह अभियान 20 सितंबर से शुरू किया जा रहा है, जो कि पहले 14 जून को ही शुरू होने वाला था। ड्राइवरों के लिए तय होगा गाड़ी चलाने का समय। व्यावसायिक वाहनों के ड्राइवरों के लिए गाड़ी चलाने का समय तय होने वाला है। इस बाबत हाल ही में केंद्र सरकार की तरफ से भी बिहार सरकार के नाम पत्र जारी किया गया था और इस मुद्दे को लेकर अहम जानकारी साझा की गई है, जिसके तहत केंद्र सरकार ने सड़क हादसों में आ रही वृद्धि को देखते हुए व्यावसायिक वाहनों की निगरानी बढ़ाने की बात कही है। इतना ही नहीं, केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने इस बाबत अब व्यावसायिक वाहन चलाने वाले ड्राइवरों के काम के घंटे भी तय करने की बात कह दी है। सरकार का कहना है कि अंतर्राज्यीय परिवहन सेवा में ड्राइवरों को लगातार कई कई घंटों तक वाहनों को चलाना पड़ता है। थकावट के कारण ही दुर्घटना की आशंका बढ़ जाती है। ऐसे में जरूरी है कि ड्राइवरों की गाड़ी चलाने के समय को तय किया जाए। बिहार में अब आसानी से होगी कॉर्निया ट्रांसप्लांट की सुविधा। बिहार में कॉर्निया ट्रांसप्लांट की प्रक्रिया में अब advance cornea transplantation procedure lamellar keratoplasty शुरू हो गई है। बिहार का यह पहला संस्थान होगा जहां यह सुविधा विकसित की गई है। इस नई सुविधा की मदद से मरीजों को टांका लगवाने की अनिवार्यता से छुटकारा मिलेगा, यानी कि अब बिना टांका लगवाए ही कॉर्निया को बदला जाएगा। इतना ही नहीं, इसके तहत अब सिर्फ 1 से 1.5 घंटे में ही ट्रांसप्लांट हो रहा है। साथ ही मरीज और डॉक्टर का समय भी बचने लगा है। जॉनसन एंड जॉनसन की सिंगल डोज वैक्सीन को मिली मंजूरी। कोरोना के वर्तमान माहौल के बीच बड़ी खुशखबरी। भारत में कोरोना के जारी माहौल के बीच जॉनसन एंड जॉनसन की सिंगल डोज वैक्सीन को मंजूरी दे दी गई है, जिसकी जानकारी स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने ट्वीट करके दी है। वैश्विक स्वास्थ्य सेवा प्रमुख जॉनसन एंड जॉनसन ने बताया था कि उन्होंने अपनी एकल खुराक वाली कोरोना वैक्सीन के भारत में आपातकालीन उपयोग की अनुमति के लिए आवेदन किया है। कंपनी के प्रवक्ता ने एक बयान जारी कर कहा कि Johnson and Johnson private limited ने 5 अगस्त को भारत सरकार के पास अपनी एकल खुराक वाली कोरोना वैक्सीन के EUA के लिए आवेदन किया, जिसके बाद अब मंजूरी मिल गई है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे आरसी प्रसाद सिंह की। आरसी बाबू का जन्म बिहार के samastipur जिले में एरौत गांव में हुआ था। मैथिली और हिंदी के महाकवि आरसी प्रसाद सिंह रूप, यौवन और प्रेम के कवि के रूप में विख्यात थे। बिहार के चार नक्षत्रों में वियोगी के साथ प्रभात और दिनकर के साथ आरसी सदैव याद किए जाए। आरसी सिंह ने अपने जीवन काल में माटिक दीप मैथिली काव्य संग्रह, पूजाक फूल मैथिली काव्य संग्रह, सूर्यमुखी मैथिली काव्य संग्रह, कागज की नाव कविताओं का संग्रह किया है। वहीं उन्हें अपनी एक कविता के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। अगले 2 दिनों के लिए बिहार में जारी हुआ बारिश का अलर्ट। भारतीय मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बिहार समेत कई राज्यों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की तरफ से जारी की गई जानकारी के अनुसार बिहार में अगले 24 घंटे में कई जिलों में बारिश हो सकती है। बिहार में मानसून सक्रिय होने के कारण राज्य में कई हिस्सों में लगातार बारिश का दौर जारी है। अगले 24 घंटे के दौरान राज्य के कई भागों में बारिश की संभावना है। उत्तर बिहार के कई जगहों पर आकाशीय बिजली चमकने के साथ भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि सभी लोग इस दौरान अपने घरों में ही रहे। बिहार में शुरू हुआ भूमि सर्वेक्षण का दूसरा चरण। बिहार में भूमि सर्वेक्षण के दूसरे चरण का काम शुरू हो गया है, जिसके तहत राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने दूसरे चरण में 130 नए अंचलों में सर्वे का काम शुरू कर दिया है, जिससे जमीन संबंधी विवादों को खत्म करने और वैज्ञानिक तरीके से जमीन को चिन्हित कर सीमांकन करने के लिए राज्य में चल रहे भूमि सर्वे का दायरा अब 20 अंचलों तक बढ़ा दिया गया है। अब तक 20 जिलों के 90 अंचलों में सर्वे कार्य चल रहा था। दूसरे चरण में बचे हुए कुल मिलाकर 18 जिलों को इसमें शामिल किया गया है। सरकार के इस निर्णय से करीब एक साल के अंदर आधे बिहार के जमीन की पहचान, हरबंदी जैसे विवाद की संख्या एकदम गिर जाएगी। पंचायती राज विभाग ने खर्च नहीं किए राशि को लेकर पूछे सवाल। पंचायती राज विभाग ने हाल ही में 19 जिलों के डीडीसी को नोटिस जारी कर आवंटित राशि खर्च कर पाने में असमर्थता जताने के पीछे का कारण पूछा है। इस बाबत विभाग ने नोटिस जारी करते हुए नाराजगी भी जताई है। इतना ही नहीं, नाराज पंचायती राज विभाग ने आवंटित की गई राशि खर्च नहीं किए जाने पर ऐतराज जताते हुए 19 जिलों के डीडीसी सह जिला परिषद के मुख्य कार्यपालक पदाधिकारियों को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है। ज्ञात हो, पंचायती राज विभाग ने जिन जिलों के डीडीसी को शो कॉज नोटिस जारी किया है उसमें राजधानी पटना के अलावा भोजपुर, muzaffarpur, अररिया, अरवल, औरंगाबाद, nawada, jehanabad, saharsa, purnea, sitamarhi, पश्चिम चंपारण, vaishali, katihar, madhubani, samastipur और बांका शामिल है। बैंक ऑफ इंडिया में हुई 16 लाख रुपए की लूट। जहां एक तरफ बिहार में सुशासन की बात लगातार कही गई है, वहीं दूसरी तरफ पुलिस के नाक के नीचे से बैंक ऑफ इंडिया में 16 लाख की लूट का मामला सामने आया है, जो कि बिहार के samastipur जिले मुसरी घरारी थाना क्षेत्र के हरपुर एलौथ में हुआ है। हुआ कुछ यूं कि ग्राहक बनकर अपराधी बैंक में घुस गए और जबरदस्ती सभी को एक तरफ खड़ा कर दिया, जिसके बाद उन्होंने कुछ ही मिनटों में बैंक में तांडव मचाते हुए जितना कैश हो सकता था बैग में समेटा और हथियार लहराते हुए फरार हो गए। उनके जाने के बाद ही बैंक कर्मियों ने पुलिस को जानकारी दी, जिसके बाद ही प्रशासन इस पूरे मामले का पता लगा रही है।
अब नहीं खोल सकेंगे फर्जी कंपनी। फर्जी कंपनियों की शिकायत लगातार सामने आती रही है। यह कंपनियां जीएसटी की चोरी या गड़बड़ी करने में माहिर होती है। हालांकि अब ऐसी कंपनियों पर निशाना साधने को लेकर एक नया नियम बनाया गया है, जो कि किसी भी कंपनी के निबंधन के समय लागू किया जाएगा। इसके तहत कंपनी के रजिस्टर्ड कार्यालय के नाम और पते का फिजिकल वेरिफिकेशन जीएसटी के पदाधिकारी खुद करेंगे। साथ ही कंपनी के स्थान पर पहुंचकर उसके कार्यालय और इस पर लगे बोर्ड की फोटो खींचेंगे और ऑन स्पॉट इन सभी फोटोग्राफ को जियो टैगिंग के साथ जोड़ते हुए इसे सर्वे करेंगे। बिहार में पहले और दूसरे डोज के वैक्सीन के लिए अलग अलग बनेगा सेंटर। बिहार में वैक्सीनेशन अभियान जोर शोर से चलाया जा रहा है। बिहार सरकार की यही कोशिश है कि संभावित तीसरी लहर से पहले ही बिहार के अधिकतर जनता को वैक्सीन की डोज लगा दी जाए। इसी बीच अब बिहार में कोरोना वैक्सीन को लेकर एक और अहम जानकारी साझा की गई है, जिसके तहत बिहार में वैक्सीन के पहले और दूसरे डोज के लिए अलग अलग सेंटर बनाने की योजना बनाई गई है। यानी कि अब जो भी सेंटर जिस भी डोज के लिए निर्धारित किए जाएंगे, उस सेंटर के केवल वही डोज वहां पर दिए जाएंगे। हालांकि सरकारी जानकारों की माने तो पहले से चल रहे टीकाकरण केंद्रों में से भी कुछ को दूसरी डोज देने के लिए चिन्हित करने का आदेश जारी किया गया है। अब तक बिहार में 2.65 करोड़ लोगों का टीकाकरण किया जा चुका है। बगैर बीमा वाले वाहनों का फंसना तय। अगर आपके वाहनों का बीमा भी नहीं हुआ है तो आपको सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि अब बिहार में ऐसे वाहनों के खिलाफ सख्ती दिखाई जाएगी, जिसके तहत अगर किसी वाहन से सड़क दुर्घटना हो जाती है या किसी व्यक्ति की जान इसमें चली जाती है, तो ऐसे में अगर आपके वाहन का बीमा नहीं किया होगा तो फिर उक्त वाहन को पुलिस जब्त तो करेगी ही, साथ ही उसकी नीलामी भी की जाएगी। इतना ही नहीं, वाहन जब तक पुलिस की गिरफ्त में रहेगा तब तक उस वाहन का न्यायाधिकरण के निर्णय के अनुसार मुआवजे की राशि नहीं अदा की जाएगी। इसको लेकर बिहार मोटर गाड़ी नियमावली 1992 और बिहार मोटर वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण नियमावली 1961 में वांछित संशोधन किया गया है, जो कि 15 सितंबर से पूरी तरह से लागू कर दिया जाएगा। गोपालगंज हवाई अड्डे को चालू करने की शुरू हुई तैयारी। बिहार को जल्द ही एक और हवाई अड्डे की सौगात मिलने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार बिहार में गोपालगंज के हवाई अड्डे को चालू करने की कवायद तेज होती दिख रही है। इतना ही नहीं, जल्द ही बिहार के कई शहरों के बीच हेलीकॉप्टर सर्विस के शुरू होने की उम्मीद भी जताई जा रही है। ज्ञात हो, राज्य सरकार प्रमुख पर्यटन स्थलों को हेलीकॉप्टर सेवा से जोड़ने की योजना बना रही है। हथुआ स्थित सबैया हवाई अड्डे के रनवे की मरम्मत और परिचालन गतिविधियों में तेजी लाने की मांग को लेकर सांसद डॉक्टर आलोक कुमार सुमन ने भी नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से हाल ही में मुलाकात की थी, जिसके बाद ही रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत इसे चालू करने की स्वीकृति दी गई है। तेजस्वी यादव ने जातीय जनगणना को लेकर दिया बयान। बीते दिन जातीय जनगणना के मुद्दे पर राजद ने धरना प्रदर्शन किया था। हालांकि इस प्रदर्शन से तेजस्वी यादव गायब दिखे, लेकिन तेजस्वी यादव ट्विटर पर एक्टिव नजर आए। इस दौरान उन्होंने कहा कि जातिगत जनगणना करवाने की मांग जात पात की राजनीति नहीं बल्कि उपेक्षित गरीब और वंचित समाज के उत्थान के लिए एक अति आवश्यक सकारात्मक प्रगतिशील कदम है। यह सर्वविदित है कि देश में सामाजिक आर्थिक रूप से सबसे पिछड़े OBC, SC, ST और EWS है। सामाजिक आर्थिक शैक्षणिक और राजनीतिक पिछड़ापन एक बीमारी है, बीमारी से मुंह मोड़ने से नहीं बल्कि उसको जड़ से खत्म करने पर कोई बात बनेगी। इसके साथ ही उसकी पूरी जानकारी प्राप्त कर उत्थान और समावेशीकरण के उपाय करने से ही उपचार होने की बात भी उन्होंने कही है। जदयू अध्यक्ष ने अकेले यूपी मणिपुर में चुनाव लड़ने के दिए संकेत। हाल ही में बिहार के नवनियुक्त राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने जदयू की जिम्मेदारी संभाली है, तब से ही वो जदयू को मजबूती के साथ उभारने की कोशिश में लगे हुए हैं। इसी बीच अब ललन सिंह ने आने वाले समय में जदयू के स्टैंड को लेकर सब कुछ साफ कर दिया है। जैसा कि आपको पता है कि आने वाले समय में यूपी और मणिपुर में चुनाव का आयोजन होने वाला है। ऐसे में जदयू ने अभी से ही साफ कर दिया है कि आने वाले चुनाव में अगर एनडीए ने जदयू का साथ नहीं दिया तो जदयू इन दोनों जगहों पर अकेले ही अपने दम पर मैदान में उतरेगी। हालांकि उन्होंने इस मुद्दे पर पहले बात करने का आश्वासन दिया है। बात बनी तो साथ में मैदान में उतरेंगे, नहीं बनी तो अकेले मैदान में नजर आएंगे। जदयू ने लोजपा को दिया करारा झटका। बीते दिन लोजपा को जदयू ने एक बार फिर से करारा झटका दिया है। मुश्किलों में फंसी लोजपा की मुश्किलें अब और ज्यादा बढ़ गई हैं, क्योंकि जदयू को छोड़कर लोजपा के साथ जगदीशपुर के पूर्व विधायक भगवान सिंह कुशवाहा ने एक बार फिर से जदयू का दामन थाम लिया है। जानकारों का कहना है कि यह भगवान सिंह कुशवाहा की घर वापसी हुई है। हालांकि यह फैसला अचानक नहीं लिया गया। कुछ दिनों पहले ही भगवान सिंह कुशवाहा और वशिष्ठ नारायण सिंह की मुलाकात हुई थी, जिसके बाद से ही उनके जदयू में शामिल होने की संभावना तेज हो गई थी। शुक्रवार को उन्होंने खुद इसकी घोषणा की थी। जातीय जनगणना को लेकर राजद जदयू के विचार एक, लेकिन बयानबाजी तेज। बिहार में जातीय जनगणना की मांग लगातार देखने को मिल रही है, जहां एक मुद्दे पर राजद भी हां में हां मिला रहा है, वहीं दूसरी तरफ एनडीए भी दो हिस्सों में बटी नजर आ रही है। हालांकि एनडीए नेताओं को राजद का यह समर्थन कुछ रास नहीं आ रहा है। यही कारण है कि बीते दिन राजद की तरफ से किए गए धरना प्रदर्शन को लेकर जदयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि संविधान में सभी दलों को धरना प्रदर्शन करने का अधिकार है, लेकिन तेजस्वी यादव हमेशा आपदा काल में बिहार से गायब रहते हैं। अब इस नए दौर में वो आंदोलन की रणनीति अपना रहे हैं। जसप्रीत बुमराह के छक्के की तारीफ करने से खुद को नहीं रोक पाए सचिन। भारतीय क्रिकेट टीम नॉटिंघम में ट्रेंट ब्रिज में इंग्लैंड के साथ 5 मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट खेल रही है, जहां भारतीय तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह छाए हुए हैं। शानदार गेंदबाजी करते हुए 46 रन देकर 4 विकेट चटकाए और इंग्लैंड को 183 रनों पर ही समेट दिया था, जिसके बाद उन्होंने बल्लेबाजी भी की और 10वें नंबर पर आकर 34 गेंदों पर 28 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेली और पहली पारी में भारत को 278 रनों तक पहुंचाने में अपना योगदान दिया, जिसको लेकर अब सचिन तेंदुलकर ने अपना बयान दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि पिछले बल्लेबाजों की तरफ से बनाए गए अहम रनों की वजह से टीम इंडिया को बड़ी बढ़त मिली है। ये देखना दिलचस्प रहेगा कि इंग्लैंड पीछे रहकर कैसे जवाब देता है। वैसे जसप्रीत बुमराह ने आज अपनी जिंदगी का सबसे अच्छा शॉट खेला है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में 1942 में बंबई सत्र में भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया। तेजस्विनी सावंत 2010 को म्यूनिख में आयोजित विश्व निशानेबाजी प्रतियोगिता के 50 मीटर की स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतकर यह उपलब्धि प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला बनी। भारतीय लेखक भीष्म साहनी का जन्म 1915 में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय राजनीतिज्ञ कपिल सिब्बल का जन्म 1948 में आज के दिन हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1968 और 1969 में अध्यक्ष एस निजलिंगप्पा का निधन 2000 में हुआ था। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 7 अगस्त को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 44,900 रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 48,150 रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो 65,000 रुपए था। इसके साथ ही राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत 104.25 रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम 95.51 रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है धनु कुमार, अंगद कुमार, राजीव कुमार, ओमकार सिंह, निशा भारती, संदीप कुमार, मुन्ना कुमार, सतीश कुमार, रवि कुमार, सरिता देवी, पंकज सिंह, संजय यादव, रविंद्र पासवान, विशाल वर्मा, कौसर जमाल। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार एथलीट में 100 सालों बाद गोल्ड मिलने पर आप Neeraj Chopra को क्या संदेश देना चाहेंगे? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।